हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोग का पुनः एक बार फिर से वेलकम है आपके अपने यूट्यूब चैनल DREAM Classes पे दोस्तों। तो चलिए आज के वीडियो को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए, पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने यहाँ तक कवर कर लिया था। हमारे CHEMISTRY के लेसन थ्री के वर्ग सोलह के तत्वों का अध्ययन हम लोगों ने स्टार्ट किया था, जो कि हमारे टॉपिक का नाम था स्टडी ऑफ ग्रुप सिक्सटीन एलिमेंट्स। ठीक है, तो आपने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है, इसके पार्ट वन को, तो वो आप चैनल पे जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। और आज इसके आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं, देखिए ओजोन परत के उपयोग तक हम लोगों ने पढ़ा था। अब इसके कुछ अगले टॉपिक्स को देखिए, यहाँ तक हम लोगों ने पीछे वाले वीडियो में पढ़ा था दोस्तों। अगर नहीं पढ़ा है तो वो आप जा कर के देख लीजिए पार्ट वन को। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो, अगर आप न्यू है चैनल पे, सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें और बगल में बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन जो है हमारे नए वीडियो का वो आपको मिलते रहेगा। ठीक है, और अगर आपने अभी तक हमारे DREAM Classes का पीडीएफ परचेज नहीं किया है तो वो ज़रूर ले लीजिएगा। आने वाले आगामी एग्जाम में बहुत ही कामदायक साबित होने वाला है। उसके लिए ये हमारा देखिए व्हाट्सएप नंबर बार बार आपको दिया जा रहा है, ये हमारा व्हाट्सएप है पचहत्तर बीस इकतीस सतासी चौदह, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। इस पर आप कांटेक्ट करिए पीडीएफ के लिए। ज़्यादा नहीं, मात्र फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का पेमेंट करना होगा आपको। उसमें ऑल सब्जेक्ट क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का मिल जाएगा आपको, जो कि अस्सी परसेंट से अधिक एग्जाम में वैल्यू करने की क्षमता है उसमें। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ाते हैं इस टॉपिक को। तो आज हम लोग अपने टॉपिक पे बात करेंगे। आज के टॉपिक का नाम है हम लोग का, देखिए दोस्तों ये हमारे Part-2 का वीडियो है INORGANIC CHEMISTRY के लेसन थ्री का। तो उसमें सबसे पहला टॉपिक आज हमें पढ़ना है कि ओजोन परत क्या है, इसका क्षय कैसे होता है। ठीक है, क्वेश्चन ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ओजोन परत क्या है और इसका क्षय कैसे होता है। तो चलिए एकदम आसान तरीके से इसके आंसर को हम लोग पढ़ेंगे। इसका आंसर देखिए है दोस्तों कि पृथ्वी की सतह से 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर ओजोन परत पाई जाती है। ठीक है, पृथ्वी की सतह से 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर ओजोन परत पाई जाती है, जो सूर्य से आने वाले हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों को पृथ्वी पर आने से रोक देती है या रोकती है, और हानिकारक पराबैंगनी विकिरण के प्रभाव से त्वचा कैंसर एवं मोतियाबिंद की बीमारी होती है। आगे हम लोग इसमें बोल सकते हैं कि आधुनिक समय में मानव के द्वारा बड़े पैमाने पर air lenditoner sorry air conditioner, fridge, shaving foam तथा एरोसोल रसायन का उपयोग कर रहे हैं, जो अंततः वायुमंडल में मुक्त होते हैं। और ऐसे रसायन ओजोन परत में छिद्र उत्पन्न कर देते हैं, जिससे ओजोन छिद्र कहा जाता है। उसके बाद इसमें आगे हम लोग बोल सकते हैं कि जिसे ओजोन छिद्र भी कहा जाता है, और ओजोन में छिद्र होने के कारण हानिकारक पराबैंगनी विकिरण पृथ्वी पर आते हैं और जीव जंतुओं पर इसका बुरा प्रभाव डालते हैं या पड़ता है। तो यही था दोस्तों ओजोन परत और इसके कुछ इसका क्षय कैसे होता है, ठीक है, इस टॉपिक डिस्कस किया हमने। अच्छे से नोट कर लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा, या सबसे बेटर होगा आप पीडीएफ ले लीजिएगा। अब हम लोग आते हैं, पढ़ते हैं। देखिए दोस्तों सल्फेट एस्क के बारे में, सल्फेट एस्क क्या होता है? तो देखिए सल्फेट एस्क में हमारे ये चार टॉपिक आते हैं। पहला है जिप्सम, जिसका क्या अनुसूत्र C A S O four into two H two O होता है। एग्जाम में भी ये पूछ सकता है वस्तुनिष्ठ प्रश्न के तौर पे। दूसरा है हैवी स्पार, जिसका कि सूत्र होता है B A S O four, ठीक है। तीसरा हम लोग का इसमें है सल्फेट एस्क में इप्सम लवण, जिसका कि M G S O four into seven H two O होता है अनुसूत्र। और लास्ट इसका है सोडियम सल्फेट, जिसका कि अनुसूत्र N A two S O four into ten H two O होता है, ठीक है। तो चलिए ये टॉपिक भी हमारा क्लियर हो गया। अब आगे आते हैं दोस्तों, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे सल्फाइड एस्क के बारे में, ठीक है। चलिए सल्फाइड एस्क के बारे में कुछ जान लेते हैं। इसके भी पांच टॉपिक होते हैं। पहला होता है सिनेबार, जो कि पारा से रिलेटेड होता है, पारा का एक मुख्य अयस्क होता है। इसका किस सूत्र हो जाएगा H G S, galena, P B S, zinc blende, Z N S और copper pyrites C U F E S two और iron pyrites F E S two, ठीक है। ये था हमारा सल्फाइड एस का महत्वपूर्ण एस्क। तो इसे भी आप लोग अच्छे से नोट करते जाइएगा। ऑब्जेक्टिव में ये पूछ सकता है ये प्रश्न कि जैसा कि गैलेना का सूत्र क्या होगा, कॉपर पायराइट्स का सूत्र क्या होगा, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसमें हम लोग जानेंगे सल्फर के अपरूप के बारे में, ठीक है। बहुत ही अच्छा टॉपिक है कि सल्फर के अपरूप क्या क्या होते हैं। तो देखिए इस टॉपिक को पढ़ेंगे कि सल्फर के तीन प्रमुख अपरूप होते हैं, ठीक है। पहला रोम्बिक या अल्फा सल्फर, ठीक है, अंग्रेजी में भी हम लोग यही बोलेंगे इसी तरह से, और रोम्बिक और अल्फा सल्फर, ठीक है। दूसरा है एकनताक्ष या बीटा सल्फर, ठीक है, मोनोक्लिनिक और बीटा सल्फर, ठीक है। और तीसरा हम लोग का है प्लास्टिक या गामा सल्फर, इसे भी हम लोग अंग्रेजी में बोलेंगे प्लास्टिक और गामा सल्फर, ठीक है। तो ये टॉपिक आप लोग का क्लियर हो गया होगा, अच्छे से नोट्स बनाते जाइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी टॉपिक के देखिए कुछ टॉपिक्स के बारे में हम लोग को जानना है कि ये जो रोम्बिक या अल्फा सल्फर है इसका क्या गुण होता है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो देखिए पहला गुण इसका है हमारा, आराम आराम से पढ़ेंगे एकदम। फर्स्ट है यह सल्फर का सामान्य रूप होता है, ठीक है। दूसरा है यह हल्के पीले रंग का ठोस पदार्थ होता है। और तीसरा हम लोग इसमें कह सकते हैं साधारण ताप पर यह सबसे अधिक अस्थायी होता है।
और चौथा टॉपिक इसका होता है रोम्बिक या अल्फर, अल्फा सल्फर के गुण का चौथा टॉपिक कि यह जल में अविलेय परंतु कार्बनिक विलायकों में विलेय होता है। विलेय और अविलेय का अर्थ होता है घुलना और ना घुलना, ठीक है। चलिए अगला इसमें हमको जानना है पांचवें नंबर में इसका द्रवणांक जो है तीन सौ सतासी केल्विन और क्वथनांक सात सौ सत्रह केल्विन होता है। इससे दो ऑब्जेक्टिव यहाँ से निकलता है, तो याद रखना है इसका द्रवणांक तीन सौ तीन सौ सतासी केल्विन और क्वथनांक सात सौ सत्रह केल्विन होता है। फिर देखिए लास्ट टॉपिक इसका है कि जब रोम्बिक सल्फर को तीन सौ उनहत्तर केल्विन ताप पर गर्म किया जाता है तो यह एकनताक्ष सल्फर में बदल जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा इस टॉपिक का छः गुण, यानी कि रोम्बिक या अल्फा सल्फर के छः गुण थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पे। अगला बढ़ना है हमको ये वाला देखिए बीटा के बारे में, एक एकनताक्ष या बीटा सल्फर के गुण, ठीक है। तो इसके पहले टॉपिक को पढ़ेंगे। एकनताक्ष गंधक का क्रिस्टल गहरा पीला रंग का होता है, ठीक है, क्रिस्टल का गहरा पीला रंग का होता है। और दूसरा यह जल में अविलेय परंतु सी एच टू में विलेय होता है, ठीक है। और तीसरा हमको जानना है कि इसका द्रवणांक तीन सौ तिरानवे के होता है, यानी तीन सौ तिरानवे केल्विन होता है। और चौथा हम लोग को जानना है कि यह तीन सौ उनहत्तर केल्विन ताप के ऊपर अस्थाई होता है, परंतु इससे नीचे के ताप पर यह रोम्बिक सल्फर में परिणत हो जाता है और इस ताप को संक्रमण ताप भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये टॉपिक भी आप लोग का क्लियर हो गया होगा। चलिए और इसके आज तीसरे और लास्ट टॉपिक पे आते हैं, प्लास्टिक या गामा सल्फर के गुण, ठीक है। चलिए इसके देखिए गुणों को पढ़ेंगे बारी बारी से। पहला इसका है कि यह गंधक का अक्रिस्टलीय रूप होता है। दूसरा इसमें जानना है यह मुलायम होता है और परंतु धीरे धीरे कड़ा होकर रोम्बिक सल्फर में परिणत हो जाता है। परिणत का अर्थ होता है दोस्तों बदल जाता है, ठीक है। और थर्ड टॉपिक हम लोग का है कि यह जल तथा कार्बन डाइसल्फाइड दोनों में अविलेय होता है, मतलब ये घुलता नहीं है जल और कार्बन डाइसल्फाइड में। और चौथा इसका लास्ट टॉपिक है, इसके द्रवणांक स्पष्ट नहीं होते, ठीक है। चलिए आगे के टॉपिक को हम लोग देखते हैं, कुछ और टॉपिक हम लोग का इसमें बच गया उसको हम लोग कवर करेंगे। अब देखिए दोस्तों इसमें हम लोग को जानना है सल्फर डाइऑक्साइड के गुण क्या होते हैं। यह जो गैस होता है सल्फर डाइऑक्साइड, इसके गुण क्या क्या होते हैं, ठीक है। पहला गुण होता है कि सल्फर डाइऑक्साइड एक रंगहीन गैस है, इसका कोई रंग नहीं होता है। दूसरा, इसमें दम घुटने वाली गंध होती है, इसका गंध इतना होता है कि इससे मनुष्यों या कोई जानवर का दम घुट सकता है। तीसरा इसका गुण है कि यह यह गैस हवा से भी भारी होता है, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड जो होता है। और चौथा है यह जल में बहुत अधिक विलेय होता है, मतलब बहुत ही जल्दी घुल जाता है।
और पांचवा टॉपिक है कि इसका जलीय विलयन अम्लीय होता है, ठीक है। विलयन तीन प्रकार के होते हैं, अम्लीय, क्षारीय और उदासीन। तो इसका जो जलीय विलयन होता है वो कैसा होता है, अम्लीय होता है। और लास्ट टॉपिक हम लोग का इसमें जानना है कि यह एक विषैली गैस है, ठीक है। यह कैसी गैस है, यह एक विषैली गैस है। अब हम लोग इसके यूज़ के बारे में जानेंगे और इसके विधि के बारे में जानेंगे, ठीक है। थोड़ा सा टॉपिक लंबा है, चलिए दो तीन टॉपिक और पढ़ना, ज़्यादा नहीं है। चलिए पढ़ेंगे। देखिए यहाँ से दोस्तों सल्फर डाइऑक्साइड के उपयोगों के बारे में, ठीक है। चलिए पहला उपयोग इसका है कि सल्फ्यूरिक अम्ल के उत्पादन में इसका उपयोग किया जाता है सल्फर डाइऑक्साइड का। दूसरा है ऑक्सीकारक तथा अवकारक पदार्थों के रूप में, मतलब ऑक्सीकारक और अवकारक दोनों पदार्थों के रूप में इसका उपयोग होता है। तीसरा टॉपिक है सल्फाइट एवं बाईसल्फाइट लवणों के उत्पादन में इसका उपयोग होता है। और चौथा है रेशम, ऊन तथा कपड़ों के विरंजन में भी इसका उपयोग होता है। और पांचवा टॉपिक इसमें पढ़ना है जीवाणुओं को नियंत्रित करने में सल्फर डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग होता है, ठीक है। तो ये था हमारा पांच यूज इसका उपयोग। अब आएंगे अगले टॉपिक पे। अगले टॉपिक में हम लोग को पढ़ना है, देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसे आप लोग वीवीआई जरूर करिएगा, बहुत ही बार एग्जाम में आ चुका है ये प्रश्न, ठीक है। प्रश्न हम लोग का है, देखिए संपर्क विधि द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल का उत्पादन किस तरह से किया जाता है, ठीक है। तो चलिए इसके आंसर को धीरे धीरे पढ़ेंगे हम लोग आराम आराम से कि वर्तमान समय में सल्फ्यूरिक अम्ल का उत्पादन संपर्क विधि द्वारा बड़े पैमाने पर किए जाते हैं और इसके लिए तीन प्रमुख विधियां अपनाए जाते हैं, ठीक है। क्या हम लोगों ने जाना कि वर्तमान समय में मतलब फिलहाल जो है वो सल्फ्यूरिक अम्ल का उत्पादन संपर्क विधि द्वारा किया जाता है। ये भी प्रश्न पूछ सकता है आपसे दोस्तों कि सल्फ्यूरिक अम्ल का जो उत्पादन है वो वर्तमान समय में किस विधि द्वारा किया जाता है, तो संपर्क विधि द्वारा बड़े पैमाने पर किए जाते हैं और इसके लिए तीन प्रमुख विधियां अपनाए जाते हैं। पहला पहला विधि है सल्फाइड एस के दहन से सल्फर डाइऑक्साइड गैस का बनना, ठीक है। दूसरा है सल्फर डाइऑक्साइड को सल्फर ट्राइऑक्साइड में परिवर्तित करना, ठीक है। और तीसरा है सल्फर डाइऑक्साइड को ओलियम में परिवर्तित करना। ये था हमारा तीन टॉपिक। चलिए अब आज के अगले टॉपिक पे बढ़ते हैं, इनऑर्गेनिक के इस Part-2 के अगले टॉपिक पे, लेसन थ्री के। तो अगला टॉपिक हम लोग को जानना है सल्फ्यूरिक अम्ल का भौतिक गुण क्या होता है। चलिए जानेंगे आराम आराम से। पहले नंबर से सल्फ्यूरिक अम्ल रंगहीन, गंधहीन तथा तैलीय द्रव है। दूसरा नंबर इसमें है कि इसका क्वथनांक 611 केल्विन एवं द्रवणांक 283.5 केल्विन होता है। तीसरा इसमें जानना है कि H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल जो है वो जल में विलेय होता है। और चौथा जानना है कि सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में संक्षारक पदार्थ होते हैं और यह प्रायः सभी कार्बनिक पदार्थों जैसे ऊन, कपड़ा एवं चीनी ईटीसी को झुलसा देते हैं, ठीक है।
चलिए, और आज के इस लास्ट टॉपिक को हम लोग पढ़ेंगे। तो हमारे इस INORGANIC CHEMISTRY के लेसन थ्री हम लोगों ने कवर कर लिया, समझिए। अब आगे देखिए, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे लेसन फोर को, जो कि इसका नाम होगा चैप्टर का वर्ग सेवनटीन तत्वों का अध्ययन, यानी वर्ग सत्रह के तत्वों का अध्ययन। यहाँ पे हम लोग इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं वर्ग सोलह के तत्वों का अध्ययन। तो चलिए लास्ट टॉपिक पे बात करते हैं। तो उम्मीद होगा कि आप लोग वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, और बेल आइकन दबा दीजिएगा, और पीडीएफ जरूर लीजिएगा, बहुत ही कामदायक होगा आप लोगों के लिए, एग्जाम के लिए, आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए, ठीक है। टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों को अगर अच्छे स्कोर करना है तो वो हमारे DREAM CLASSES का पीडीएफ जरूर परचेस करिए। ओके, चलिए आज के इस लास्ट टॉपिक पे बात करते हैं, use of H two S O four, यानी सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग क्या-क्या है। चलिए पहला है देखिए, अमोनियम सल्फेट एवं सुपर फॉस्फेट जैसे उर्वरकों के उत्पादन में इसका उपयोग होता है। दूसरा, कार्बनिक रंगों, विस्फोटकों, औषधियों के उत्पादन में होता है। तीसरा, संचायक या स्टोरेज सेल के रूप में होता है, ठीक है। और चौथा है, पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में भी इसका उपयोग होता है H two S O four का। और लास्ट टॉपिक हम लोग का है, प्रयोगशाला में भी कर्मक के रूप में भी H two S O four का उपयोग होता है, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये सेशन आप लोग के लिए बहुत ही बेटर होगा, हुआ होगा, तो आप लोग को अच्छे से ये समझ में आया होगा। तो उम्मीद है कि आप लोग कमेंट बॉक्स में अच्छे कमेंट्स करिएगा और हमें बताइएगा कि आपको किस टॉपिक में दिक्कत आई। और पीडीएफ के लिए आपको एक बार फिर से देखिए व्हाट्सएप नंबर प्रोवाइड कर रहे हैं, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो वहाँ व्हाट्सएप नंबर पे पचहत्तर बीस इकतीस, और ये है हमारा सतासी चौदह, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट करिए। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए आगामी एग्ज़ाम के लिए, बोर्ड एग्ज़ाम के लिए पीडीएफ परचेस वहाँ पे कराया जाएगा आपको। उसके लिए ज़्यादा नहीं, मात्र फोर नाइन्टी नाइन का फ़ी पेड करना, उसमें ऑल सब्जेक्ट आपको दिए जाएंगे, ठीक है, आपका कोई भी बोर्ड हो। तो चलिए उम्मीद है ये सेशन आप लोग के लिए बेटर हुआ होगा। तो thank you for watching this video. इसी तरह सपोर्ट करते रहिए DREAM CLASSES को।